हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं labour and stages of labour के बारे में। देखेंगे कि Labour होती क्या है एंड उसके कितने stages होते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे what is labour. So labour is a series of events, ठीक है, एक सीरीज ऑफ इवेंट्स है that take place in the female genital organs to expel the product of conception, that is आपका जो फीटस है, प्लासेंटा, ठीक है, out of the womb through the vagina into the outer world. Simply क्या है, आपका एक सीरीज ऑफ इवेंट्स है, ठीक है, इवेंट्स होंगे कुछ जिससे क्या होगा आपके, जिससे आपके क्या है जो कॉन्सेप्शन है उससे जो प्रोड्यूस हुआ है, क्या प्रोड्यूस हुआ है कॉन्सेप्शन से, आपका जो फीटस है और जो प्लासेंटा है उससे वेजाइना के थ्रू वुम्ब से बाहर की वर्ल्ड में निकालना, इस प्रोसेस को, इस सीरीज़ को Labour कहते हैं, ठीक है। तो इस Labour की जो stages होती हैं वो टोटल चार होती हैं। तो जो फर्स्ट स्टेज है, पहले मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ कि होता क्या है, उसके बाद हम डिटेल में इनके बारे में देखेंगे। तो जो पहला स्टेज है आपका स्टेज वन, इसमें क्या होता है कि आपका जो cervix है, ठीक है, ये dilate, dilate होता है ज़ीरो से टेन सेंटीमीटर तक, ओके। एंड सेकंड, इसके थ्री फेजेस होते हैं। आपका फर्स्ट है लेटेंट, फिर active and then transition phase. Second बात करें स्टेज टू की, तो इसमें क्या होता है कि बेबी डिलीवर हो रहा है। तो मेन इवेंट इसका क्या है, that is delivery of the baby take place and it has two phases. एक है प्रोपल्सिव फेज एंड है एक्सपल्सिव फेज। क्लियर। जब अब मूव ऑन करते हैं स्टेज थ्री पे, इसमें क्या हो रहा है, आपका मेन जो इवेंट है that is the placenta is delivered. Stage two में क्या हो रहा था कि आपका बेबी डिलीवर हो रहा है एंड स्टेज थ्री में आपका प्लासेंटा डिलीवर हो रहा है। एंड जो स्टेज फोर है, ठीक है, ये स्टेज होता है ऑब्जर्वेशन का, ठीक है। आपको इसमें देखना है कि प्लासेंटा निकलने के बाद मदर का जो आपकी जो हेल्थ वाइटल्स और वाइटल्स हैं, उनके जो साइंस हैं वो सब नॉर्मल है क्या नहीं है, ठीक है। तो इसमें ऑब्जर्वेशन होता है मेनली। तो स्टेज फोर यहाँ पे होता है कंप्लीट आपका Labour. अब इनको डिटेल में देखते हैं कि इनमें क्या क्या होता है, इनकी ड्यूरेशन क्या क्या होती है, ओके। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, एक मिनट, तो ये हमने यहाँ से, ठीक है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टेज वन, ठीक है, ये आपका स्टेज वन। अब स्टेज वन में सबसे पहले आपका क्या है कि जो आपका जो cervix है, ओके, cervix है आपका, वो dilate करेगा। तो यहाँ पे लिख देते हैं cervix dilates, ठीक है। आपका क्या है इसमें cervix dilates करेगा अप टू टेन सेंटीमीटर, ठीक है, आपका cervix dilate करेगा टेन सेंटीमीटर तक। और इसमें साथ ही साथ क्या होगा, आपको effacement मिलेगी। अब आप बोलेंगे effacement क्या होती है, जो आपकी cervix है उसका थिनिंग हो जाना, ओके। तो ये है effacement of cervix, ठीक है, जो उसकी वॉल है उसकी वॉल एकदम थिन होना स्टार्ट हो जाती है। तो ये effacement of the cervix, ठीक है, हंड्रेड परसेंट हो जाता है।
उसके बाद एक इसके लिए बोल सकते हैं जो स्टेज वन है आपकी, that this is the longest, okay, ये लॉन्गेस्ट स्टेज है। और भी जो स्टेजेस हैं उसमें से सबसे बड़ी जो स्टेज है वो आपकी स्टेज वन होती है। तो इसका जो एक हम लिख सकते हैं स्टार्टिंग में ही कि this is the longest, okay, it is the longest stage. अब इसके बाद क्या है, अब हमने बोला था कि इसके तीन फेजेस होते हैं, तो इसके तीन फेजेस के बारे में देख लेते हैं। तो ये मैंने ऐसे करके थ्री फेजेस कर दिए। तो जो सबसे पहला फेज़ है, ठीक है, that is the latent phase, या इसको बोल सकते हैं आपके Early Labour. तो यहाँ पे लिख देते हैं लेटेंट। अब इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं कि लेटेंट क्या है। हमने लेटेंट बोल दिया तो इसका मतलब क्या है। तो लेटेंट में क्या होता है कि जो, जो cervix है, ठीक है, आपका cervix जो dilate होगा वो कहाँ तक होगा, वन टू फोर centimetre, ठीक है। टोटल इस स्टेज में टेन centimetre तक तक होता है, लेकिन जो उसका, इसका जो पहला फेज़ है, ठीक है, that is the latent phase, इसमें क्या होता है कि cervix वन से लेके फोर centimetre dilate होता है। अब इसके बाद क्या होता है, इसमें जो contractions होती हैं, ठीक है, इसमें contractions क्या होंगी, माइल्ड होगी थोड़ी, इतनी हैवी, अ, कॉन्ट्रैक्शन नहीं होंगी। तो इसमें कॉन्ट्रैक्शन कितनी है, माइल्ड है। और साथ ही साथ इसकी जो ड्यूरेशन होती है, ठीक है, तो क्या बोलेंगे, फाइव टू थर्टी मिनट्स, ठीक है, हर फाइव टू थर्टी मिनट्स में आपको इसके कॉन्ट्रैक्शन मिलेंगे यूट्रस के, एंड वो ड्यूरेशन उसका कितना होगा, स्लैश करके मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे thirty to forty five seconds का, ओके। तो क्या है वो, आपका जो कॉन्ट्रैक्शन है, ठीक है, that is a mild one, and ये कितना है, फाइव टू थर्टी मिनट्स के बाद होता है, एंड वो जो होता है आपका कॉन्ट्रैक्शन वो कितने टाइम के लिए होता है, thirty two forty five seconds के लिए होता है, ठीक है। तो ये आपका, अ, एक मिनट जूम करते ज़्यादा ही, ठीक है, तो ये कितना हो गया, थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए। तो ये आपका latent phase है। इसमें और हर चीज़ क्या लिखेंगे कि अब जो ये वाला फेज़ है आपका, जो latent phase है, ओके, एक सेकेंड, ठीक है, तो जब आपका जो latent phase है इसमें भी क्या है कि आपका ये लॉन्गेस्ट फेज़ है स्टेज वन का, ठीक है। तो लेटेंट आपका जो फेज़ है ये लॉन्गेस्ट फेज़ है आपका स्टेज वन का, क्लियर। एंड इसमें और क्या लिखेंगे कि इसका जो ड्यूरेशन है, हम्म, इसका ड्यूरेशन है आपका फोर टू सिक्स आवर्स, किसमें, प्रीमी ग्रेविडा। प्रेमी ग्रेविडा मतलब जो फर्स्ट टाइम मदर बन रही है, जो फर्स्ट टाइम मदर बन रही है, तो उसमें कितना होगा, फोर टू सिक्स आवर्स होगा इस फेज़ का, latent phase का। और वहीं अगर बात करें जो मल्टी ग्रेविडा है उसके लिए कितना है, फोर टू एट आवर्स, ठीक है।
तो ये आपका latent phase हो गया। नेक्स्ट इसमें हमने फेज़ की बात की थी, एक्टिव फेज़, ठीक है। ये अभी तक हम स्टेज वन के अंदर ही हैं, ओके। देखो हम स्टेज वन के अंदर ही हैं अभी, इसके अंदर आपके अलग अलग फेजेस आते हैं। तो पहला लेटेंट है, फिर एक्टिव फेज़ है। अब एक्टिव फेज़ में क्या हुआ, जो आपका cervix है यहाँ पे तो वन टू फोर सेंटीमीटर हुआ था ना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका four to seven centimetre, clear, four to seven centimetre यहाँ पे हो गया। एंड उसके साथ क्या होगा, आपकी जो contractions होंगी, ठीक है, आपकी जो contractions हैं वो क्या हो जाएंगी, वो बढ़ जाएंगी। कैसे, वो उनकी जो इंटरवल है वो कितनी हो जाएंगी, थ्री टू फाइव मिनट्स की इंटरवल। और जो उसका ड्यूरेशन है, ठीक है, वो कितना है, वो बढ़ गया, वो कितना है, फोर्टी फाइव से सिक्सटी सेकेंड्स तक होगा। यहाँ पे कितनी थी, सिर्फ thirty thirty to forty five seconds की एक हो रही थी स्टेज, और वो उसका जो इंटरवल था वो था five to ten thirty minutes का। लेकिन इधर क्या है, कॉन्ट्रैक्शन आपको क्या है, थर्टी टू फाइव मिनट्स में मिलते हैं। और वो कितने इंटरवल के होते हैं, कितने टाइम के लिए होते हैं, ये इंटरवल है थ्री टू फाइव मिनट्स, और ये कितने में होता, कितने टाइम तक होता है, तो ये forty five to sixty seconds तक होता है, फिर रुक जाता है। फिर वो कब आएगा वापस, थ्री या फाइव मिनट्स के बाद वापस आएगा, फिर वापस वो फोर्टी फाइव या थर्टी सिक्सटी सेकेंड्स का होगा कॉन्ट्रैक्शन, फिर रुक जाएगा ऐसे, ठीक है। तो ये आपका कॉन्ट्रैक्शन हो गया। एंड इसमें क्या है कि अब ये जो हमने बोला था कि ये माइल्ड है थोड़ा ना, लेटेंट वाला, जो कॉन्ट्रैक्शन वाला है, एक्टिव वाला कॉन्ट्रैक्शन है, वो थोड़ा थोड़ा सा इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होगा, ठीक है। अब इसके जो ड्यूरेशन की बात करें तो ये कितनी होगी, फोर आवर्स, ठीक है। तो ये फोर आवर्स की होगी किसके लिए, वही जैसे मैंने ऊपर लिखा था, जो प्रीमी ग्रेविडा है, जो फर्स्ट टाइम है, and it's about two hours for multi gravida, ठीक है। तो आपके हमने दो फेज़ देख लिए यहाँ पे, स्टेज वन के अंदर दो फेज़ देख लिए, आपके लेटेंट और आपकी एक्टिव फेज़। अब इसमें जो तीसरा आता है, ठीक है, जो फाइनल आता है आपका, that is the transition, ठीक है, ट्रांजिशन फेज़, ठीक है। अब इस ट्रांजिशन फेज़ में पहले बात करें, यहाँ तक कितना हुआ था cervix का dilation, four to seven centimetre तक, क्लियर। इसमें आपका जो cervix है इसने क्या कर दी, बोल दिया कि चलो अब तो सबसे ज़्यादा ही जो मैक्सिमम आपका जो डायलेशन होता है कितना होता है, टेन सेंटीमीटर तक होता है। तो यहाँ पे हम वही करेंगे कि आपकी एट से लेकर टेन सेंटीमीटर तक इसमें जो cervix है वो dilate हो जाती है। कॉन्ट्रैक्शन की बात करें, ठीक है, these are intense, इसमें पहले माइल्ड थी, इसमें थोड़ी हैवी थी, और इसमें इंटेंस आपकी जो कॉन्ट्रैक्शन है वो हो गई। और जो इसकी वो है, जैसे हमने यहाँ पे देखा था three to five centi five minutes, ये कितना होगा, हर दो से तीन मिनट में हो जाएगा, ठीक है। और कितने टाइम के लिए, सिक्सटी टू नाइन्टी सेकेंड्स के लिए। एक जो कॉन्ट्रैक्शन है वो सिक्सटी से नाइन्टी सेकेंड्स तक चलेगा, ठीक है। एंड यही स्टेज है जहाँ पे सबसे ज़्यादा पेन होता है मदर को, क्लियर।
एंड इसका जो ड्यूरेशन है, जैसे हमने यहाँ पे four to two minute hours देखे थे, ये आपके थर्टी मिनट्स से, ठीक है, दोनों के लिए प्राइमी ग्रेविडा एंड मल्टी ग्रेविडा दोनों के लिए ट्वेंटी टू आपका, sorry thirty to two hours तक, थर्टी मिनट्स हैं यहाँ पे, थर्टी आवर मत करना है, तो यहाँ पे पहले देता हूँ, ठीक है, थर्टी मिनट से लेके टू आवर्स तक चलता है ये आपका ट्रांजिशन फेज। क्लियर? तो आपका ये यहाँ पे स्टेज वन कंप्लीट होता है, जिसमें हमने क्या क्या देखा, स्टेज वन है, उसके थ्री फेजेस हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे स्टेज टू के बारे में, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्टेज टू। अब जो स्टेज टू है, हमने क्या बोला था पहले कि आपके स्टेज टू में क्या हो जाएगा, बेबी डिलीवर हो जाएगा। तो स्टेज टू में हम क्या देखते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो स्टेज टू में मैं क्या लिखूंगा कि इट, ठीक है, ये स्टार्ट कब होता है, जब आपका cervix, हमने जो लास्ट जो इसके फेज़ देखा था स्टेज वन का, जो हमने फेज़ देखा था लास्ट वाला, वो ट्रांजिशन था, तो अब यहाँ पे खत्म हुआ तो यहाँ से तो स्टार्ट होगा सेकंड स्टेज, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा आपका, लिखूंगा मैं यहाँ पे कि starts when cervix, cervix fully dilates, ठीक है, एंड effaced, वही थिनिंग भी हो गई और dilate भी हो गया अपना पूरा, कितना टेन सेंटीमीटर की। और ये एंड कब होती है, एंड्स विद the, ठीक है, डिलीवरी ऑफ the baby, ठीक है, बेबी बाहर आ जाता है, तो ये स्टेज कंप्लीट हो जाती है आपकी। ड्यूरेशन की बात करें इसकी, ठीक है, स्टेज टू की हम ड्यूरेशन की बात करें तो that is about two to, ठीक है, टू टू थ्री आवर्स, ठीक है, दो से तीन घंटे होगा फॉर प्रीमी ग्रेविडा, ठीक है। एंड जो मल्टी ग्रेविडा है, जो मतलब जिसको मतलब जिसका सेकंड बेबी है, थर्ड बेबी जो भी है, ये फर्स्ट टाइम बेबी के लिए है। एंड जो जिसका सेकंड टाइम हो रहा है उसके लिए कितना है, उसके लिए ज़्यादा नहीं है, उसके लिए सिर्फ है आपके थर्टी मिनट्स। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ thirty minutes for multi gravida. Clear? तो ये आपका हो गया स्टेज टू बी। एंड, uh, इसमें बोल सकते हैं कि इसके हमने बोले थे कि दो फेज़ होते हैं, जैसे हमने बोला था कि स्टेज वन के तीन फेज फेजेस हैं, इसके कितने हो जाएंगे, यहाँ पे ऐसे करके दो फेज़ कर दूंगा मैं, ठीक है। पहला है प्रोपल्सिव फेज़, हम्म, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, प्रोपल्सिव फेज़ में क्या होता है आपका जो पीरियड है, ठीक है, तो period of dilation until head touches आपका जो पेल्विक फ्लोर होता है, ओके, पेल्विक पे भी एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो उस पर भी क्या है कि जो आपका जो पीरियड है, कौन सा पीरियड है ये, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, period of full dilation, full dilation तो हो ही गया है, अनटिल, ठीक है, हेड, आपका जो बेबी का हेड है, ठीक है, टचेस पेल्विक फ्लोर, ठीक है, ये प्रोपल्सिव फेज है, मतलब जस्ट बेबी आने ही वाला है बाहर, उससे पहले का जो स्टेज है। एंड नेक्स्ट है आपका एक्सपल्सिव फेज, ठीक है, एक्सपल्सिव फेज। अब एक्सपल्सिव फेज में क्या होता है कि एक्सपेल कर दिया उसने, तो ये क्या है, the time mother has irresistible, मतलब अब मदर है वो रेजिस्ट नहीं कर सकती, उसे एक्सपेल करना ही पड़ेगा बेबी को बाहर। तो expel desire to bear down and push until the baby is delivered, is delivered, ठीक है, ठीक है, जहाँ पे वो रेजिस्टेबल नहीं हो पाता है, अब वो बेबी को नहीं रख सकती उ-, उस स्टेज पे, उसे अब बाहर निकालना ही है, तो वो एक्सपल्सिव फेज आ जाएगा। तो हमने देखा स्टेज टू के कितने हैं आपके, दो फेजेस हैं, एक्सपल्सिव फेज और, अ, प्रोफेल, अ, sorry, propulsive phase and expulsive phase, ठीक है। तो ये आपका स्टेज यहाँ पे, अ, टू भी होता है। एंड इसमें जो contractions होते हैं, देखिए कॉन्ट्रैक्शन तो इसमें भी होगा ना, क्योंकि बेबी को तो निकालना है, इसके बाद प्लासेंटा को भी निकालना है। तो यहाँ पे लिख देते हैं कि आपकी जो इसका वो है कॉन्ट्रैक्शन है, कॉन्ट्रैक्शन है आपका इसमें, वो क्या हो जाएगा कि every two to three minutes, ठीक है, हर दो से तीन मिनट में कॉन्ट्रैक्शन आने लगेंगे बेबी, अ, मदर को, सॉरी, ठीक है। और जो उसका ड्यूरेशन होगा उस कॉन्ट्रैक्शन का वो कितना होगा, सिक्सटी टू नाइन्टी सेकेंड्स, ठीक है। ये सेम है आपके जो ट्रांजिशन फेज हमने देखा था ना यहाँ पे स्टेज वन का, जो एकदम लास्ट फेज था, सेम उसके जैसा ही है ये। हम्म, तो ये आपका स्टेज टू यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं स्टेज थ्री की, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्टेज थ्री, ठीक है। अब बेबी भी निकल गया, अब हमें क्या निकालना है बाहर, आपका प्लासेंटा। तो इसमें ये स्टार्ट कब होता है, ठीक है, जहाँ पे ये ख़त्म होगा स्टेज टू, वहाँ पे तो ये स्टार्ट होगा ना। तो ये क्या है, स्टार्ट्स विद फुल, ठीक है, फुल डिलीवरी ऑफ बेबी, ठीक है। और एंड कब होगा, एंड्स विद द, ठीक है, डिलीवरी ऑफ द प्लासेंटा, ठीक है। जैसे ही प्लासेंटा आ गया बाहर, वहाँ पे आपका स्टेज थ्री कंप्लीट हो जाता है। इसके ड्यूरेशन की बात करें तो, ठीक है, तो इसका ड्यूरेशन कितना है, fifteen minutes for both primigravida and multigravida, दोनों के लिए फिफ्टीन मिनट्स, ठीक है। फिफ्टीन मिनट्स में जैसे बेबी के बॉर्न होने के बाद जस्ट फिफ्टीन मिनट्स के बाद ही आप, मतलब फिफ्टीन मिनट्स के अंदर अंदर ही आपका प्लासेंटा भी आ जाता है। अगर नहीं आया, प्रोलॉन्ग्ड हो गया, तो फिर वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। अब इसमें क्या है, ठीक है, इसमें क्या होता है, आपको एक चीज़ आप नोटिस करेंगे कि आपका जो शेप ऑफ द यूट्रस है, ठीक है, तो यहाँ पे लिख देता हूँ शेप ऑफ यूट्रस, ठीक है, चेंजेस, चेंज होता है यूट्रस का शेप, कहाँ से, फ्रॉम ओवल टू ग्लोब्यूलर। बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका जो यूट्रस का शेप होगा वो चेंज हो जाएगा फ्रॉम ओवल टू ग्लोबुलर। तो ये भी स्टेज यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। बस स्टेज थ्री में इतना ही है, इतना कुछ ज़्यादा नहीं है। एंड एक लास्ट है आपका, उसको मैं चलो इसी पेज में कंप्लीट कर देता हूँ ताकि आपका एक ही पेज में पूरा आ जाए। यहाँ पे लिख देते हैं स्टेज फोर, ठीक है, इसमें इतना तो कुछ है भी नहीं। तो जो आपका स्टेज फोर है इसमें क्या होता है, हमें इसमें कुछ करना नहीं है, ये बस ऑब्जर्वेशन का टाइम है, ठीक है, कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं आई है इसमें, ये सब चेकिंग चेकिंग के लिए होता है। तो जो इसका ड्यूरेशन होता है, ठीक है, वन टू थ्री आवर्स या वन टू फोर आवर्स, अलग अलग होता है, वन टू टू आवर्स भी होता है। तो एक, एक अप्रॉक्स ले तो वन टू थ्री आवर्स का आफ्टर, ठीक है, डिलीवरी ऑफ द प्लासेंटा, जो स्टेज थ्री के बाद, ठीक है, उसके बाद one two three hours. And इसमें क्या करते हैं, monitoring of the vitals of mother, ठीक है। तो हम उसका जो मदर का बीपी है एंड उसका ब्लड कितना है, जो भी आपके जो वाइटल्स हैं, आपके ब्रीथिंग पैटर्न, सब हम इनसे चेक करेंगे, ठीक है। तो आपका ये हो गया आपका आ, पूरा Stages of Labour. एक बार पूरा दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये रहा आपका Stages ऑफ, दिख रहा है आपको, Stages of Labour हमारा कंप्लीट हो गया। स्टेज वन हमने देख लिया जिसमें थ्री फेजेस थे, एक्टिव, लेटेंट एंड मतलब लेटेंट, एक्टिव एंड ट्रांजिशन। फिर स्टेज टू देखा हमने जिसमें भी उसमें भी दो फेजेस थे, जैसे प्रोपल्सिव फेज और एक्सपल्सिव फेज। एंड फिर स्टेज थ्री देखा जिसमें हम प्लासेंटा भी बाहर आ गया। एंड स्टेज फोर जिसमें आप मॉनिटरिंग करेंगे, ठीक है, इसमें सिर्फ ऑब्जर्वेशन करेंगे। तो ये आपका कंप्लीट हो जाता है Stages of Labour के बारे में। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, आपको समझ आया, ये ईजीली मैंने जो थोड़ा बेसिक तरीके से आपको समझा दिया है कॉन्सेप्ट, ताकि आप एग्जाम में भी अच्छे, अच्छे से लिख पाएँ इसे एक पेज में अच्छे से इससे एक्सप्लेन करके। तो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, एंड हाँ कमेंट भी कर देना, एंड subscribe करना तो नहीं मत भूलना प्लीज़, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय बाय।